2024 को अगर चुनावों का साल कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। इस साल बहुत सारे चुनाव हुए हैं भारत में, रूस में, ब्रिटेन में और अब बारी है अमेरिका की। 5 नवंबर 2024 को यहाँ पे वोटिंग हुई है और अब लगातार वोटों की गिनती जारी है। आ, सवा ग्यारह बज रहे हैं भारतीय समय अनुसार और अभी टेली मेरे पास खुली हुई है जिसमें 230 इलेक्टोरल वोट से Donald Trump आगे चल रहे हैं। 210 इलेक्टोरल वोट इस समय Kamala Harris के पास हैं, 270 का आंकड़ा है। सात स्विंग स्टेट है जो पूरा खेल तय करेंगे इस अमेरिकी चुनाव के, उसमें भी Donald Trump सभी में आगे चल रहे हैं और नॉर्थ कैरोलिना में Donald Trump की जीत भी पक्की हो चुकी है। इसी रुझानों पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं Delaware यूनिवर्सिटी में इंटरनेशनल स्टडीज़ के Professor Dr. Muqtedar Khan. स्वागत है सर आपका।
Thank you very much Sajid, और आपके देखने वालों को मेरा सलाम, नमस्ते।
सर मेरा पहला सवाल यही है कि लगभग सभी स्विंग स्टेट में Donald Trump आगे चल रहे हैं और नॉर्थ कैरोलिना में उनकी जीत भी पक्की हो गई है। क्या काम किया सर यहाँ पे?
देखिए, जो सात स्टेट्स हैं, Georgia, North Carolina, Nevada, Arizona, ये चार तो डिफेंड करना ज़रूरी था ट्रंप को। तो अगर ये जी, जी, जीत जाते हैं और रिपब्लिकन स्टेट जीत जाते हैं तो उनका टोटल हो जाता है 268, ही नीड्स 270। तो वो जो तीन स्टेट्स जो नॉर्थ में है, जिसको रस्ट बेल्ट कहते हैं, पेंसिल्वेनिया, मिशिगन और Wisconsin, he needs to win only one of that. तो अब ये हो गया कि नॉर्थ कैरोलिना वो जीत गए हैं and is leading in all the other states. और Kamala Harris को जीतने के लिए अगर साउथ के जो सन बेल्ट वाले स्टेट्स हैं, अगर उसमें एक भी सीट नहीं मिलती तो कोई बात नहीं, she needs to win Pennsylvania, Wisconsin and Minnesota and Michigan. ये तीन अगर वो जीती तो ज़रूरी है, तो 270 पे वो पहुँच जाएगी। तो इट लुक्स राइट नाउ कि he is leading quite significantly. मतलब अगर आप मिशिगन में देखें तो एक लाख से ज़्यादा की लीड होगी, और अभी पूरे वोट नहीं आए, अभी थर्ट फोर्टी परसेंट भी नहीं आए हैं मिशिगन के, लेकिन पेंसिल्वेनिया में सेवेंटी सिक्स प्लस आ गए हैं एंड कुछ डेढ़ लाख से ज़्यादा। तो I think the biggest shock इनको जो मिल रहा है Kamala Harris की कैंपेन को, वो स्टेट ऑफ पेंसिल्वेनिया है। और देखें आप, पेंसिल्वेनिया के जो गवर्नर हैं Shapiro, he was the finalist for the vice president की पोजीशन, लेकिन क्योंकि वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रो इजरायली जूइश हैं, लोग डर रहे थे कि उनके वजह से, लेकिन वो इतने पॉपुलर है कि लोग कह रहे थे कि he will easily carry Pennsylvania. तो तो it is it's a strange thing. तो जो ट्रेंड्स जिसके वजह से आप कह सकते हैं कि वोटर टर्नआउट बहुत हाई हुआ है, तो सारा का सारा जो रूरल एरिया है ट्रंप ने he has lost nothing since 2016। इतनी अमेजिंग कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है उनकी कि जो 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 काउंटीज उन्होंने 2016 में जीते थे वो तकरीबन पूरे के पूरे वो उन्होंने 2012। आ, हमको याद रखना चाहिए कि ट्रंप ने बेसिकली election 11,000 वोट से हारा when he lost Georgia last year, he could not defend. अब वो जॉर्जिया में 1,35,000 से कुछ लीड कर रहे हैं फिल वक्त। सो दो चीजें हुई हैं कि जो ब्लैक मैन हैं और लटीनो मैन हैं वो मूव हो गए हैं ट्रंप की तरफ, विच इज ए शॉक इनके लिए। और जो वो पोल में जो बता रहे थे कि जेंडर गैप बढ़ रहा है, तकरीबन 35% का डिफरेंस आ गया था दोनों में, मतलब men are moving towards Trump, women are moving towards Kamala Harris, लेकिन वुमेन में वो ट्रेंड नजर नहीं आया जितना एंटिसिपेट कर रहे थे बिकॉज ऑफ एबॉर्शन के मसले पर। तो जो डेमोक्रेट्स के लिए जो सबसे बड़ा मुद्दा था डेमोक्रेसी बचाओ का नारा, कि ट्रंप आएँगे तो डिक्टेटरशिप लाएँगे तो डेमोक्रेसी बचाओ। और ट्रंप का जो नारा था वो इमिग्रेशन के खिलाफ था और वो इकोनॉमी भी था, तो इट्स लुकिंग वेरी क्लियर कि economy is going to Trump. आपको याद होगा जो फेमस बिल क्लिंटन की कैंपेन की जो लाइन थी इट्स इकोनॉमी स्टूपिड, तो वो भी इस बार भी लगती है इट्स इकोनॉमी स्टूपिड। अगर आप इकोनॉमी को डिक्लेयर इग्नोर करें तो मतलब एक किस्म सी ना लोगों में तब्दीली की डिजायर आ जाती है if they are not doing well financially, तो so there is a desire for change and so that's why he is benefiting. लेकिन यंग बच्चे, अगर आप मिशिगन का पोल देख रहे हैं तो इट इज वेरी क्लियर के जो मुस्लिम और अरब वोट है that is playing a big big role in Trump's victory there. और यंग पीपल, जो गाजा का कोलिशन है ना, वो चार लोग हैं, मुसलमान, अरब जो क्रिश्चियन है, और फिर जो प्रोग्रेसिव है फार लेफ्ट, यानी किसी भी एज के ओल्डर से लेके।
जी जी जी, मिशिगन का जिक्र आपने किया सर, मेरा अगला सवाल भी उसी से जुड़ा हुआ है कि क्या गाजा वॉर सबसे बड़ा मुद्दा बनकर उभरा है मिशिगन में?
देखिए, क्योंकि मिशिगन कितना काफ़ी मल्टीकल्चरल है तो वहाँ पे इमिग्रेशन इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट, लेकिन इन्फ्लेशन भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। But you must remember Michigan वो स्टेट है जहाँ पे अमेरिका का मोटर टाउन कहते थे डेट्रॉइट को। जनरल मोटर्स भी वहाँ था, क्राइसलर भी वहाँ था, फोर्ड भी वहाँ था, लेकिन it is also a consequence of manufacturing China को जाने के लिए, तो एक वो भी असर है कि ग्लोबलाइजेशन का जो असर हुआ है मिशिगन पे बहुत ज़्यादा हुआ है। लेकिन ये मुद्दा सही है कि वहाँ पर तकरीबन साढ़े चार लाख मुसलमान और अरब रहते हैं, डियरबोर्न वगैरह, इस हद तक कि उस सारे के सारे वहाँ पे जो छोटे छोटे शहरें हैं उनमें सब जो है सो मुस्लिम्स हैं। वहाँ पे एक हैमट्रामिक नाम का एक शहर है जिसका मेयर और every elected person is a Bangladeshi.
और वो एक ही वाहिद शहर है अमेरिका में जहाँ पे अजान लाउड स्पीकर पे होती है पांच वक्त की। <laughs> This is something in America which is very unusual, क्योंकि पूरा का पूरा पॉपुलेशन बांग्लादेश से आ गया वहाँ पर। So it's a very strong Muslim state कह सकते हैं, but it is not much. पाँच मिलियन का स्टेट है, उसमें मेरे ख्याल से आठ से दस परसेंट तक मुस्लिम्स और अरब्स हैं। अरब्स बहुत पुराने हैं जो नाइनटीन सेंचुरी में आए थे, यानी फिफ्थ सिक्स जनरेशन के अरब्स हैं। तो वहाँ पे बहुत स्ट्रांग है, मतलब कि Kamala Harris ने जिस तरह से बयानात दिए हैं बाइडन के सपोर्ट में, इसराइल के सपोर्ट में, और जिस तरह से इन्होंने बात करने तक नहीं दिए मतलब पैलेस्टीनियन लोगों को, जो डेमोक्रेटिक के मेंबर्स हैं, रशीदा तलायब जो पैलेस्टीनियन अमेरिकन पार्लियामेंट मेंबर है वो भी मिशिगन से आती हैं। तो Michigan is clearly because of that. And और वॉल्स को वाइस प्रेसिडेंट बनाने का एक रीजन था to win Michigan and Wisconsin. वो वो है मिनेसोटा से, वो उसी इलाके के, उसको मिड वेस्ट कहते हैं हमारे पास। तो but unfortunately it looks like that. अभी भी मतलब डेमोक्रेटिक पार्टी कह रही है कि अभी भी चांस है कि she might still win Wisconsin, she might still win, लेकिन Pennsylvania is the big shock.
जी।
और, और अगर वो जॉर्जिया हार जाती है तो देन इट इज लाइक आइंदा तीन घंटे में it might become very clear that Trump is winning.
Sir, Wisconsin और पेंसिल्वेनिया में जब हमने देखा था तो सर्वे में डेमोक्रेटिक पार्टी आगे चल रही थी, लेकिन अब मामला एकदम उल्टा नज़र आ रहा है। विस्कॉन्सिन में ख़ास तौर पे अर्थव्यवस्था के बाद अबॉर्शन सबसे बड़ा मुद्दा था, लेकिन अब वहाँ ऐसा क्या हुआ है कि Donald Trump आगे चल रहे हैं?
देखिए देखिए मैं एवरेज जो, देखिए अमेरिका एक बहुत ही अमीर स्टेट है, ठीक है, तो यहाँ पे जो एवरेज इनकम है उससे मैं तीन गुना ज़्यादा अल्लाह के फजल से बना income. I am three times richer than an average American. लेकिन मैं भी अंडे दूध खरीदते वक्त I am now looking at the price. आपको पता है मैंने तो मैं तो जो शॉपिंग करता हूँ कीमत देखे बगैर शॉप करते हैं। होटल में जाके खाना खाते हैं तो लेफ्ट टू राइट ऑर्डर नहीं, मतलब you don't look at the price of the item while you order it, you just so. लेकिन पिछले दो साल में गैस के वक्त भी वी आर थिंकिंग अरे ये गाड़ी नहीं वो गाड़ी ले जाएंगे, उस, उसके माइलेज अच्छी है। तो अगर मेरे साथ ये हो रहा है, मैं थोड़ा थोड़ा कंजूस भी हूँ, लेकिन इमेजिन ऑर्डिनरी लोगों के लिए कितना मुश्किल हो जाएगा, मतलब यू नो, तो अंडे की कीमत इतनी ज़्यादा, दूध की कीमत इतनी ज़्यादा, हर चीज़, और it has not gone down. Inflation कम हो गया है, लेकिन जो फूड रिलेटेड इन्फ्लेशन है वो बहुत हाई है।
तो अब अमेरिका बेसिकली दो किस्म का अमेरिका हो गया है। वो अमेरिका जहाँ पे लोगों की इनकम पचास साठ हज़ार डॉलर से कम है सालाना, और वो इनकम जिनकी डेढ़ लाख डॉलर से ज़्यादा है, बीच खत्म हो गया है। तो जो पॉलिसीज़ बना रहे हैं वो अमीर लोगों के लिए बना रहे हैं, you know, गरीब जैसा मेरे लिए Gaza was an important issue, लेकिन गाजा मेरे लिए पर्सनली तो कुछ असर नहीं होता ना, ना मेरा किराया जा रहा है, so it's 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 like an elite interest है फॉरेन पॉलिसी। लेकिन जो बैकवर्ड, जो मतलब जो गरीब लोग हैं, जो हैंड टू माउथ है, आपके सुनने वालों को ये सुन के ताजुब होगा कि अमेरिका की 50 percent of the household उनके बैंक में एक हज़ार डॉलर नहीं। ये ये सुन के मुझे इतनी हैरत होती है। जब मैं ग्रेजुएट स्टूडेंट था, मैं सिर्फ बारह हज़ार डॉलर साल में बनाता था, यानी महाना हज़ार डॉलर, और आधा किराया रेंट का जाता था, तो आधे में हम खाते पीते थे। उसके बावजूद मैं एक हज़ार बैंक में इसलिए रखता था कि खुदा ना खास्ता मैं मर गया तो बेगम टिकट लेके वापस इंडिया चले जाए। So as a poor student मेरे पास उतने पैसे हुआ करते थे, और मुझे अब हैरत होती है कि fifty percent of the household, तो इनके लिए थोड़ा बहुत इन्फ्लेशन एक दो परसेंट से बहुत असर हो जाता है। और इमिग्रेशन से भी बहुत लोग मुतासिर हैं कि आ, मतलब दे आर वेरी वरीड। इस बार अंडर बाइडन बहुत लाखों लोग घुसकर आ गए हैं and they are very worried कि it is going to cause a lots of problems. और ट्रंप ने जिस तरह से उसको उछाला है कि वो क्राइम करते हैं।
सर, ट्रंप भले ही अभी आगे चल रहे हैं सर्वेस में, लेकिन इसको फाइनल रिजल्ट नहीं माना जा रहा है। कब तक पूरी तस्वीर साफ हो जाएगी?
दो तीन घंटे में सर इट बिकम क्लियर. अगर ट्रंप ट्रंप जॉर्जिया होल्ड कर लेता है और पेंसिल्वेनिया जीत जाता है, इन विच डेढ़ डेढ़ लाख की अब लीड है, then it's curtains for Kamala Harris.
शुक्रिया डॉक्टर मुक्तदर हमारे साथ जुड़ने के लिए। Lallantop की नज़र बनी हुई है अमेरिका election पर। जो भी लेटेस्ट अपडेट होंगे हम आपको पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।